अगर सिर्फ कांग्रेस रणनीतिकारों की बात सुने तो उनका पक्के तौर पर मानना है कि सिर्फ अदानी प्रकरण को प्रमुखता से उठाने की कीमत राहुल गांधी को इस बार चुकानी पड़ी है। कांग्रेस नेता इसके पीछे की क्रोनोलॉजी समझाने की कोशिश करते हैं। इनका कहना है कि सूरत की सीजीएम कोर्ट में पूर्णेश मोदी ने राहुल गांधी के 2019 में कर्नाटक के कोलार में दिए गए उनके भाषण के मोदी टिप्पणी को लेकर 16 अप्रैल 19 को स्थानीय सूरत कोर्ट में ये मामला दर्ज कराया था। जनवरी 2021 में सीजीएम दवे की कोर्ट में राहुल गांधी अपना बयान दर्ज कराने के लिए पेश हुए। इसके बाद पूर्णेश ने सीजीएम दवे की कोर्ट में कहा कि राहुल के सामने उनकी तीन सीडी प्ले की जाए ताकि वह सुन सके कि उन्होंने आखिरकार कहा क्या था। पूर्णेश की इस मांग को जस्टिस दवे ने एक सिरे से खारिज कर दिया। इसके बाद पूर्णेश ने गुजरात हाई कोर्ट में एक याचिका दायर कर मांग करते हुए कहा, चूंकि सबूतों का अभाव है सो राहुल से व्यक्तिगत तौर पर अदालत में पेश होने को कहा जाए और तब तक किसी भी सुनवाई पर रोक लगा दी जाए। इस पर पूर्णेश को स्टे मिल गया। इसके एक साल बाद पूर्णेश पुनः हाई कोर्ट गए और कहा कि ट्रायल कोर्ट के रिकॉर्ड पर पर्याप्त सबूत है और चूंकि स्टे के कारण ये मामला लंबित है सो याचिका वापस लेने की अनुमति दी जाए। तब तक सीजीएम दवे का वहां से ट्रांसफर हो गया था। इसके बाद 16 फरवरी 2023 को सूरत की ट्रायल कोर्ट में सुनवाई पर लगा स्टे हट गया और यहां के नए सीजीएम यानी हरीश हसमुख भाई वर्मा ने राहुल गांधी को सजा सुना दी। बेहद भरोसेमंद सूत्रों का दावा है कि सूरत कोर्ट का फैसला आने के बाद लोकसभा स्पीकर के कमरे में पीएम मोदी, राजनाथ सिंह और किरण रिजिजू की दो घंटे तक एक अहम बैठक चली। इसके बाद लोकसभा स्पीकर ने राहुल की संसद सदस्यता रद्द करने का ऐलान कर दिया।
हमारे वीडियोस को देखने के बाद लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।